इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से आप Razorpay.com के उपर अपने डिजिटल प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो एक पेमेंट पेज बना सकते हो तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट कुछ भी अगर आपको डाउट रहता है कुछ समझ नहीं आता तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मेंशन जरू करते हैं तो लेट्स कैस स्टार्ट यहापर मैं रेजरपे.com खोल लिया है और इन चीज़ों के दुश्तों आपको दोत्री चीज करना है तो यह मेरा प्रडॉक्ट हो गया आपके पास हो सकता है कोई e-book हो हो सकता है कोई mp3 हो हो सकता है कोई file हो कोई design हो जो भी आपको seal करना है वो product आपके पास होना चाहिए ठीक है second जो चीज़े है आप पर जो आपके पास होनी चाहिए वो है आपके पास एक one drive या google drive क का अकांट होना चाहिए और आपको जस्ट इस पर अपनी जो फाइल है उसको अप्लोड कर देना है ठीक है तो permettre राफ को ज़स्ट है आपर अप्लोड कर रहा हूं कि इसकर लाद इचेना ही इसके आपड़ जो फाइल थी वो यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर copy पर क्लिक करना है और just यहाँ पर copy कर लेना ठीक है इसके बाद आपको इस link को direct download link में convert करना पड़ेगा जिससे कि कोई भी person जब भी आपके product को purchase करे तो payment होने के बाद directly उसके system में आपको जो product है वो आनोट हो जाना start हो जाए ठीक है तो directly अपने one drive link को convert करने के लिए आपको इस website परना पर आपको इस link पर मैं आपको वीडियो के description box में ही दे दूँगा ठीक है यहाँ आने के बाद आपको just उस URL को यहाँ पर paste कर देना है और create direct link पर क्लिक करना है और यहाँ देखिए invalid आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है तो यहाँ पर देखिए आप यह सही हो गया है actually दोस्तों आपको one drive पर नहीं बट google drive पर ही file को upload करना पड़ेगा मैंने यहाँ देखिए google drive के उपर ही अपनी file को यहाँ पर upload किया है उसके बाद share पर क्लिक करके इसके link को copy करना है और उसके बाद यहाँ पर paste कर देना है उसके बाद create direct link पर क्लिक करना है और यह आपके सामने direct download link का जाएगा ठीक है इससे यह फाइदा रहेगा कि यह जो customer रहेगा उसको preview दिखाने देगा directly file download हो जाएगी जो कि एक अच्छी बात है ठीक है यहाँ पर हमारे दो काम हो गए आप हम इसको copy कर लेते हैं ठीक है अब दोस्तों आपको आना होगा razorpay.com पर यहाँ पर आपको simply login पर क्लिक करना है ठीक है हम आचुके है अपने razorpay dashboard में और यहाँ पर आपको दिखा होगा payment pages दिखा दे रहा है यहाँ पर आपको just payment page ही create करना है ठीक है तो just इसी click कर लेते हैं इसके बाद create payment page पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने काफी प्रिव्यू आ जाएंगे तो हमें प्रोडक्ट सेल करना है इसलिए हमारे लिए यह वाला जो page है यह रहेगा ठीक है प्रोडक्ट सेल वाला आपको just इसी पर क्लिक करना है तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक करना है बागे आप देख लेते हैं बागे आप देख रहे ना आपका काम है वो आप देख लेना है आप ठीक है फीज कर यह हो गया तो हम प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो हमारे लिए यह वाला हो गया simply use this template पर क्लिक करेंगे इसके बाद देखे यहाँ पर मैंने अपनी जो book थी ebook थी, pdf थी या product था उसका title लिख दिया ठीक है आपको भी यहाँ पर title लिख देना है इसके बाद यहाँ पर आपको second नीचाना है और यहाँ पर आपको अपने product की photo को upload करना पड़ेगा ठीक है तो photo अप्लोड करने के लिए simply click करना है पहले इसके आपको काट देना है काट दिया इसके बाद यहाँ पर नीचे दिख रहा होगा image यहाँ देखे है इधर यहाँ पर आपको simply click करना होगा इधर click करना है और अपने product की photo को यहाँ पर डाद देना है इसके बाद आपको यहाँ पर यहाँ पर product description में अपने product के वारे में कुछ लिखना पड़ेगा जिससे कि जब customer आपके product के पेज़ पर आए तो आपके product के वारे में पढ़ सके ठीक है तो जितना अच्छा लिखोगे उतना chance ज़्यादा है कि वह product buy कर लिए जाएगा इसके बाद देखे मैंने हाँ पर इस तरीकत लिख दिया है आप भी अपने product के वारे में लिख देना है ठीक है इसके बाद सिर्फ इने x days यानि कि आपको जो product है वो कितने दिनों में deliver हो जाएगा क्योंकि हमारा digital product है तो यह instantly ही deliver हो जाएगा तो हम देखे इसके बाद average deliver time तो यहां पर देखेते हैं क्विक दाउनलोड आफ्स्टर पेमेंट इसके बाद आपको नीची की साइड में अपर देखिए आपको contact के रूप में अपनी email id और अपना phone number यहां पर add करना पड़ेगा जिससे की customer को कुछ problem होती है तो वो आपसे contact कर सके और यह mandatory होता है इसमें आपको डालना ही पड़ता है ठीक है इसके बाद यहां पर आपको और नीचान है और यहां पर आपको अपनी term and condition भी add करने पड़े कि इस तरीके से आपको यहां पर अपना जो टर्म करनेशन लिखने होगी मैंने यहां पर चैट जीपीटी का साहरा लिया है help लियर्स की तर्म करनेशन लिखने के लिए ठीक है तो आप भी अपने केस में चैट जीपीटी के थूँ अपनी term and condition यहां पर लेखवा सकते हो और मैंने यहां पर simply copy paste कर दिया है और अधर वर्ट अडिट किया हुआ है ठीक है इस तरीके से आप यहां पर अपना बना जेना अपने होगा simply हम इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद fix amount पर क्लिक करेंगे आगर आपको आपके customer के हिसाप से payment लेनी है तो आप दूसरा options रेट कर सकते है वाला देखाता हूँ आपको एक मेंट यहां पर customer decide the amount ठीक है मेरे case में मैं यहां पर fix price रटने वाला हूँ fix price में यहां पर रखती है ठीक है save यहां पर होगे मेरा इसके बाद आपको paste setting में यहां पर आणा है इसके बाद इसको वगरना है नीचे और यहां पर आपको देख रहा होगा redirect to your website देख रहा है action after successful payment के ठीक नीचे second नमर पर redirect to your website इस पर हमें यहां पर क्लिक करना होगा इसके बाद दोस्तों जो link हमने यहां पर generate किया था starting में यहां पर पेस्ट करना है इस पर नीचे save पर क्लिक करना है और उसके बाद create and publish page उपर लेखा हुआ है इस पे just click कर दे रहा है ठीक है इसके बाद देखे आपके सामने यह वाला page को लेगा अब आपको कुछ भी नहीं करना है यह आपका URL आग है जहां जिसको आप copy कर सकते हो और जहां भी आपको share करना है वहाँ share रह सकते हो और जैसे user इस link पे click करेगा और यहाँ पर देखिए इस link पे जैसे वो click करेगा तो उसके सामने यह वाला page इस तरीके से open हो जाएगा ठीक है और यहाँ से वो email ID और phone number डालके अपना payment कर सकता है और यहाँ पर दोसमें देखिए इमेज की तरता कुछ problem आई है इस वएसे यहाँ पर email show नहीं हो रही है तो आप इसको वापर सही कर सकते हो ठीक है तो यह था दोसम पूरा process razor पे के ऊपर अपना जो product है वो sale करने का page बनाने का और इस तरीके साब आप यहाँ पर sale कर सकते हो अब रही बात कि आप इसको share कहा करोगे तो अगर आपके पास youtube channel है तो वहाँ पर कर सकते हो इसके अलावा अगर आपके पास website है तो इसको आप वहाँ पर लगा सकते हो ठीक है तो इस video दोसम इतना ही इसके अलावा कुछ doubt है तो please comment कर देना वीडियो पसंद आये तो लाइक चरू करते ना Thank you very much